इस मीटिंग इस बिंग रिकॉर्ड़िड हरे किष्णा आप से भी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे आज के इस कारेकरम में जिसका नाम है गीताव लोकन और हम आज की इस कक्षा में अध्याय अठारा पर अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे पिशली कक्षा में हमने अध्याय अठारा पर अपना अध्यान आरंब किया था इस अध्याय का शीर्चक है उपसंगार सन्यास की सिध्धी यह हमारी एक सोतीन वी कक्षा है अगला चरन प्रार्तनाओं से कक्षा कारंब करेंगे बक्तों से आग रहे है कि किरपा करके अपने माइक्रोफोन मूट कर लें तो अटिए कि अध्या करें तो अध्याइब ने वट भद धन्यवाद अंगला चरन प्रार्तनाओं से कार्य करम कारंब करेंगे ओम ज्यानति मिरंधस ज्यानन जनाशला कया शक्रून मीलितं ये ना तस्मई श्रीगुरवे नमाहृवच्ण श्री चेतन्य मनोभीष्टम स्थापितम येन भूतले स्वयमरूपक दामयं ददाती स्वपदांतिकं वंदेहं श्री गुरो श्री युता पदकमलं श्री गुरून वैश्नवाम्ष्च श्री रूपं साग्रजातं सहगर रगुनाद अन्वितं तंस जीवं साद्वाइतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान सहगन ललिता श्री विशाखान विताम्ष्च हे कृष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते तप्तकांचन गाउरांगी राधे ब्रिंदावनिश्वरी ब्रिशभानू सुते देवी प्रणमामी हरी प्रिये वांचा कल्पतर उभ्यस्च कृपा सिंधुब्य एबच्च पतिता नाम पावनेभ्यो वर्ष्ण वेभ्यो नमूनमह हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण आरे हरे कृष्ण के इसके साथ ही हम अध्यागाधारा के अवलोकन मानचितर पर आ और यहां देखिए पिशली बार जब हमने कक्षा अध्याय 18 पर अपनी चर्चा आरंप करी थी तो हमने पहले श्लोक से लेकर 9 श्लोक तक अपनी चर्चा पूरी कर ली थी आज की कक्षा में हम 10 श्लोक से अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे अभी थोड़ी देर में ही हम अभी पहले से 9 श्लोक में जो हमने चर्चा पिशली बार करी थी उसका एक बार उन्हें स्मरंड करेंगे एक बार फिर से रिवाइस करेंगे लेकिन आज की जो चर्चा हम करने वाले हैं उसमें मुख्य रूप से इन दो विश्यों पर हम चर्चा करेंगे जो मैं यहां श्लोक पर आज हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे तो पहले आप यह समझिए मोटे तोर पर कि इन दोनों विश्यों में इन दोनों विभागों में तेरा से सत्रा और अठारा से चालिस मुख्यर उपसे भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को क्या बताते हैं तो यह देख व्यक्ति कर्तव्य भावना से प्रेरित होकर कर्म करता है और फल की आसकती को त्याकर कर्म करता है उसके दिमाग में यह नहीं होता है कि मुझे यह फल मिलेगा मुझे सफलता मिलेगी असफलता मिलेगी ऐसा कोई उसके मन में भाव नहीं होता है सिर्फ भाव जो परधान हो पुरा करना है तो ऐसे व्यक्ति को क्या केते हैं कर्म योगी और जो व्यक्ति कर्म योगी होता है भगवान श्री कृष्ण अब देखिए पहले विषय में पहले विभाग में बताएंगे कि उसको कर्म का बंधन नहीं लगता है उसके जीवन में कोई कर्म अच्छा कर्म या बुरा कर्म कोई बंधन नहीं लगता है इसका मतलब यह है कि यह इस प्रकार से कर्म योग करना इसका फाइदा क्या है इसका लाब क्या है वो व्यक्ति जन्म मृत्यू की जो चक्र है उससे मुक्ति की और आगे बढ़ने लगता है तो ये उसका लाव है अब ये बताने के बाद फिर भगवान इन दोनों विश्यों में दो बड़ी महत्वपूर्ण बातें बताते हैं और दो महत्वपूर्ण बातें ये हैं कि भगवान पहले दूसरे विफाग में बताते हैं कि ये जो कर्म योगी है जो कर्तव्वे से प्रिवित होके कर्म कर रहा है इस व्यक्ति की वास्तव में बुद्धी किस तरह की होती है इस व्यक्ति की सोच किस तरह की होती है इस कर्म योगी की तो ये है कर्म योगी का ज्यान तो ये पहला ज्यान है मतलब पहली एक विषय यहांपर उठाते हैं और उसके अंतरगत भगवान बताते हैं कि ऐसा जो कर्म योगी है, वो कर्म को पांच प्रकार से देखता है, पांच उसके कारक हैं, पांच उसके factors हैं, घटक है और उनमें पांचवा जो फैक्टर है वो है परमात्मा तो जो कर्म योगी होता है वो अपने जो कर्म करता है उसमें हमेशा सदैव इस भात का ध्यान रखता है कि वास्तव में परमात्मा की अनुमती के बिना परमात्मा की परमीशन के बिना उसका कोई कर्म जो है शलोक में यहां पर बताई गई है और वो यह है कि कर्म योगी यह जानता है कि उसके जितने भी कर्म हैं मतलब जितने भी उसकी क्रियाएं हैं जितने भी उसके कारेकलाप हैं उनमें हर बार हर जगा तीनों गुणों का प्रभाव रहता है तीनों गुण कौन से हैं अब आप स अगवान शी कृष्ण अब यहां पर इन दोनों विश्यों में करते हैं जिनके उपर आज हम थोड़ी चर्चा करेंगे उसमें मुख्य रूप से 18-19 तक आज मैं समझता हूं चर्चा हम पूरी कर पाएंगे तो समझें के दस्वें श्रोक से पहले विभाग के दस्वें श्रोक से शुरू करके हम अपनी चर्चा लगभग बढ़ाएंगे 18-19 तक तीसरे विभाग के वहां तक ले जाएंगे पर उससे पहले हम आते हैं अपने पिषली कक्षा में जो हमने बातें पढ़ी थी वहां आज हम उस पर उन्हें आपको यह बताया था कि अठैयर जो pares enhance his now पूर्वन भी बातें बताई जा चुकिए बह्गवत गीता में एक बार जल्दी से आप यदि आप उसको पढ़ लें तो अठारवा अध्या पढ़ने का अर्थिये है कि भगवत गीता में बताया गए जितने भी मुख्य विशे हैं उन सब को हमने एक बार पढ़ लिया है उन सब को एक बार जान लिया है फिर संखेप में जो वर्णन किया से आरंब करके अध्या सतरा तक हर अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को गुमा फिरा के एक बिंदू पर ले आते हैं और वो बिंदू क्या है कि जीवन में वास्तब में परम लक्षे है भगवान की सेवा इसको हम दूसरे शब्दों में भक्ति कहते हैं या भक्ति योग तो यह हर अध्याय में बताया गया है और इसी बात को अध्याय में एक बार फिर भगवान पूरा संगषेत में जेतना भी अब तक बता चुके हैं कर्म योग, ध्यान योग, ज्ञांव योग सब का एक बार संगषेप में वरणन करते मिए पुन्हें एक बार और फिर अर्जुन को यहीं लेकर आते हैं कि वास्ताम में भगवान की सिवा अर्थात भक्ति ही जीवन का परमलक्षे है। तो अब देखते हैं कि अठार्वे ध्याय में हमने किन-किन बातों पर चर्चा करी। तो अठारवे धै में जो आरंब होती है चर्चा वो इस बात से होती है कि अर्जुन का प्रश्ण एक अर्जुन करते हैं और भगवान शी कृष्ण से वो प्रश्ण पूछते हैं कि सन्यास और त्याग में क्या अंतर है अब ये अर्जुन प्रश्ण क्यों पूछ रहा है इस के दिमाग में क्या चल रहा था जिस कारण से उसने प्रश्ण पूछा तो हमने आपको पिछली बार बताया था कि देखे सत्रवे अध्याय में भगवान शी कृष्ण यग्य दान और तप इनका विशलेशन करते हैं और विशलेशन करते हैं अर्जुन को भई सतोगुणी लिग्य दान तप किस तरह के होते हैं उनके बारे में वो बताते हैं अब अर्जुन के मन में आरंब से ही इस बात को लेकर एक प्रश्ण हमेशा से रहा है भगवत गीता में अर्जुन का जो सोचना था वो ये था कि भई मैं इस युद्ध जैसे घोर कर्म में क्यों लगू तो अर्जुन अपने इस युद्ध का ही त्याग करना चाह रहा था मतलब अपने इस नियत कर्म का जो उसका कर्तव्य था उसका ही त्याग करना चाह रहा था यानि कि वो सन्यास लेना चाह रहा था लेकिन भगवान शे कृष्ण बार बार घुमा के उसको इस बात पर ले कि देखो सन्यास लेने की बजाए तुम वास्तव में कर्म फल का त्याग यदि तुम करके या तुम करतव्य की भावना से प्रिरित होकर यदि तुम कोई कारे करते हो तो वो तुम्हारे लिए उप्युक्त है तो तो अर्जुन को शुरुआत से ही भगवत गीता में तो अब अर्जुन का प्रश्णी है यह बताइए कि सन्यास और त्याग में क्या अंतर है तो भगवान श्री कृष्ण उसको क्लियरिफाई करते हैं उसको समझाते हैं तो कहते हैं देखो सन्यास का मतलब यह है कर्म का त्याग कर देना और विशेश रूप से कौन से कर्म का सद्या कर देना काम्यकर्म का काम्यकर्म मतलब जिसमें हम किसी पल की आशा है हमें कुछ मिलने वाला है तो सन्यास का अर्थ एक दरेके से साधारन्भाशा में है यहाह सचरिय जीवन असान्यास होते हैं जैसे किसी प्रिवारल है तो वो अपने परिवार से सन्यास ले लिता है अपने नोकरी से सन्यास लेता है तो इसको हम सन्यास कहते हैं, यानि कि काम्य कर्मों का त्याग और फिर त्याग की परिभाशा भगवान बताते हैं कि त्याग का मतलब यह नहीं है कि आप कर्म का ही त्याग कर दें बलकि त्याग का मतलब यह है कि आप कर्म से मिलने वाला जो फल है उसकी आसकती का यदि आप त्याग कर देते हैं तो उसको बोला जाता है कर्म फल का त्याग तो यहां भगवान शी कृष्ण बड़ी स्पष्ट परिभाशा देते हैं कि सन्यास का मतलब कर्म का त्याग और त्याग का अर्थ हुआ, कर्म का त्याग नहीं करते हैं, बलकि कर्म का जो फल होता है, उसकी आसकती का हम त्याग करते हैं, तो दोनों बाते उनको अरजन को बताते हैं, अब फिर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, वो कहते हैं, देखो त्याग के विशे में दो बाते प्र और दूसरे जो श्रीणी के जो विचारक है वो कहते हैं कि यग्यदान और तब इनका त्याग कभी नहीं करना चाहिए अब भगवान फिर अर्जुन को अपना opinion बताते हैं अपना मत बताते हैं कि वास्तव में त्याग का होता है भगवान अपना मत बताते हैं वो कहते हैं कि यग्यदान तब कभी नहीं त्यागना चाहिए तो यहां तक तो यह जो भगवान का उपिनियन है वो इस दूसरी श्रीनी के जो विचारक हैं उनसे मैच करता है पहले श्रीनी के पहली श्रिणी के विचारक तो कहते हैं समस्त कर्मों का त्याग कर देना चाहिए लेकिन भगवान कहते हैं कि यग्यदान और तब कभी नहीं त्यागने चाहिए और इनको किस प्रकार करना चाहिए इन्हें इस प्रकार से करना चाहिए कि कोई आसकती ना हो या फल की आशा न रखें या हमें इनको ऐसे करना चाहिए कि जैसे यह हमारा करतव्य है यह करतव्य समझकर करे जाने चाहिए तो एक प्रकार से भगवान ने यह जो दूसरी श्रिणे के जो विचारक हैं उनकी आधी बात मानी और लेकिन उसमें भी एक बात उन्होंने जोड़ दी उन्होंने ये बात जोड़ दी थे कि हमें इनको यग्यदान तब तो करने चाहिए लेकिन किस भावना से करने चाहिए किस मनो भाव से प्रेरित होकर करना चाहिए कोई आसकती ना हो, फल की कोई इक्छा ना हो, और कर्तवे समझ कर किया जाए, तो यग्यदान और तब ये वास्तव में श्रेष्ट हैं. और फिर भगवान शी कृष्ण जो है, सतोगुणी, रजोगुणी और तमोगुणी त्याग के बारे में वर्णन करते हैं. तो एक प्रकार से भगवान ने यहाँ पर जो अर्जुन के प्रशन पूछने का जो तात्परिय था, वो भगवान के उत्तर से क्लियर हो जाता है. अर्जुन के प्रशन पूछने का तात्परिय ये था, कि अभी-भी जो आपने यग्यदान और तब सत्रम्य ध्याय में जो आ हैं यह सतोगुण में रजोगुण में और तमोगुण में कैसे होते हैं तो फिर यहां भगवान सतोगुणी रजोगुणी और तमोगुणी त्याग का वर्णन अर्जुन के लिए करते हैं तो सतोगुणी त्याग के लिए क्या बात बताई गई करतव्य से प्रेदित होकर कि किया जाए फल की आसकती के भी ना किया जाए रजोगुणी त्याग के बारे में क्या बताया गया जो व्यक्ति रजोगुणी होता है वो अपने नियत कार्य को त्याग देता है अपने कर्तव्य को कश्च समझ के त्याग देता है या उसको लगता है कि इसमें तो बहुत शार प्रिक्लेश के भैसे अपने इस नियतकारे को अपने कर्टव्य को त्याग देता है और तमोगुणी व्यक्ति ये भी अपने नियतकर्मों को अपने कर्टव्य कर्मों को त्याग देता है लेकिन इसको त्याग करने का कारण क्या है अज्ञानता वह जानता नहीं है कि वास्त दस्वेश लोक से इस पर आरंब करेंगे दस्वेश लोक में भगवान शी कृष्ण अभी जो परिभाशा अर्जुन को वो दे चुके हैं सतोगुणी त्याग क्या होता है, रजोगुणी त्याग क्या होता है और तमुगुणी त्याग क्या होता है उसी को थोड़ा और आगे उस पर अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं. भगवान क्या कहते हैं यहां पर? सतोकुण में इस्थित त्यागी उसकी सोच क्या सी होती है? उसके सोचने का तरीगा क्या होता है? यहां बोलते हैं. अर्थात, जो कष्ट दायक कर्तव्य से ग्रणा नहीं करता है? फिर कुशले ना अनुशज्यते, जो आनंद दायक कर्तव्य से आसक्त नहीं होता, कुशले मतलब, यहां आकुशल का मतलब हो गया ता कश्ट दायक, और यहां कुशले का मतलब हो गया आनंद दायक, तो जो यहां, जो आनंद दायक कर्तव्य से आसक्त नहीं होता, और त्यागी सत्व समाविष्ठो, सतोकुण जो सतोगुण में जो स्थित, जो त्यागी, बुद्धिमान त्यागी है, जो बुद्धी से काम करता है, जो सतोगुण में स्थित है, वो अपने कर्तव्य के विशे में कोई संशे नहीं रखता, छिन संशया है. अच्छा, ये बात भगवानशी कृष्ण अर्जुन को क्यों पता रहे हैं क्योंकि अर्जुन जो है वो अपने कर्तव्य से क्यों भाग रहा है क्योंकि वो कर्षयों करना यानि के युद्ध करना यानि के भीष्ववित्त 53फ चलना या द्रॉणा-चारे पर स्लमाना इसी बात को समझता रहे है कि अगर शाष्ठ नहीं करना चाहिए अब हम लोग कई बार अपना यह जो करतव्य है वो नहीं करते हैं क्यों करते हैं कौन सुभह जल्दी उठेगा मन करता है कि बहुत नौ बज़े तक 10 बज़े तक सो सुभह मानलीजे सर्दी है तो पानी में कौन हाथ डालेगा तो यह हमारी मनो भावना भी कई बार इस प्रकार की होती है कि हम अपने करतव्य को कश्ट पूर्ण समझ कर उसको त्याग देते हैं अब जैसे किसी विद्यारती का कोई परीक्षा है विद्यारती की परीक्षा है और अगले दिन उसको परीक्षा में लिखना है परीक्षा में अपना पेपर देना है लेकिन पिछले दिन उसके सामने कोई cricket का मैच आ गया है, अब भई कौन परीक्षा के लिए कौन पढ़ेगा, कर्तव्य उस समय उसका ये है कि विद्यारती होने के ना दे वो परीक्षा की तैयारी करे, लेकिन परीक्षा की तैयारी करना कष्ट दयायक लगता है, और cricket मैच देखना आनन्द दयायक लगता है, तो भगवान वो ही बता रहे हैं कि जो कष्ट दयायक कर्तव्य से घ्रणा नहीं करता, और जो आनन्द दयायक कर्तव्य से आसक्त नहीं होता, वह जो त्यागी है, ये वास्ता में सतोगुण में हैं और ये बुद्धिमान है, ये जानता है कि वा बारे में अपना विचार जो है वो अपने जो उसके जो बड़े भुजर्ग हैं उनकी हत्या के विचार से वो ब्रमित हो गया है मों से मोंने उसलों एक तरीके से अपना पकड़ बना लिये इसलिए वो अपना युद्ध छोड़ के भागना चाहरा है इसलिए भगवान शी कृष्ण उसको ये सब उपदेश दे रहे हैं, कर्म योग के बारे में समझा रहे हैं तो कर्म योग में फिर देखिए आगे समस्त कर्म का त्याक करना असंभव भगवान शी कृष्ण अब एक बहुत महत्यपून बात बता रहे हैं अरजुन को कर्म का त्याक करना असंभव है कोई भी जो व्यक्ति जिसने जन्म लिया है उसके लिए कर्म का त्याक करना असंभव है कर्म करना व्यक्ति की मनुष्य की प्रकर्ति है सुभाव है तो ये देखे नहीं देभरता शक्यम त्यक्तुम कर्मान्यशेशतह यस्तु कर्म प्फलत्यागी सत्यागीत्य भिधीयते नहीं देभरता शक्यم मतलब जो व्यक्ती जो देधारी प्राणी है जिसने जन्म लिया है जिसने देधारन करी है, उसके लिए यह संभव नहीं है, नहीं देभरता शक्यम, शक्यम का मतलब संभव, न शक्यम का मतलब संभव नहीं है, देधारी प्राणी के लिए यह संभव नहीं है, क्या संभव नहीं है, त्यक्तियुम कर्मान्य अशेशतह, अशेशतह का मतलब यह कि वह कर्मों को पूर्णतया त्याग कर दे कर्मों का पूर्णतया त्याग करने का मतलब यह है आलस करना आलस करना मतलब जैसे हमें सुबह जल्दी उठकर इसनान करना चाहिए लेकिन हम आलस के कारण उसको उसको नहीं करते हैं तो कि वह कर्मों का पूर्णतया त्याग कर द लेकिन जो कर्म फलका त्याग करता है वही वास्तव में त्यागी कहलाता है तो इस बात का इस बात का भेदभाव नहीं करता है कि यह कर्म जो है वास्तव में प्रिये लगने वाला है या यह कर्म जो है यह कर्तव्य वास्तव में कश्ट दायक लगने वाला है इस बात का वास्तव में त्यागी कहलाता है लेकिन यदी और भगवान यहां एक महत्वपूर्ण बात यह बता रहे हैं कि देहधारी व्यक्ति के लिए यह संभव नहीं है कि वे कर्मों का पूर्ण त्याग कर दें इसी बात को इसी बात को भगवान शी कृष्ण ने तीसरे अध्या के पांचवेश लोक में भी कहा था बिल्कुल यही बात कही थी तो हम आपको बता रहे हैं यहां पर कि अध्याए अठारा जो है वो पीछले जो जितने भी अध्याए हैं उनका एक प्रकार से सार है उनको संक्षेप में बताया है उसी बात को देखे आपकी यादास्त ताजा करने के लिए आपकी याद ताजा करने के लिए तीसरे अध्याए का पांचवाश लोग देखिए तीसरे अध्याए का पांचवाश लोग है नहीं कश्चित छनम अपी नहीं कश्चित छनम अपी जातु तिश्ठत्य कर्मकरत कार्यते या वशा कर्म सर्वह प्रकरतीर जैर गुणा यहां भगवान कहा रहे हैं, नहीं कश्चित छणम अपी, एक भी छण के लिए जातु तिश्ठत्य कर्मकरत, बिना कुछ किये नहीं रह सकता है, कोई भी व्यक्ति जो है, कोई भी देधारी जीव जो है, बिना कुछ किये नहीं रह सकता है, कार्यते यह वशह कर्मा, उसे विवश होकर कर्म करना पड़ता है क्योंकि वह प्रकर्ति के गुणों से बंधा होता है तो यहां भगवान्शी कृष्ण अर्जुन को एक बहुत महत्वपुन संदेज दे रहे हैं वो यह दे रहे हैं कि अर्जुन जो है वो सन्यास लेना चाहरा है वो चाहरा है कि मैं तो युद्ध छोड़ दू, मैं तो परिवार छोड़ दू, मैं तो जाके जंगल में सन्यासी बन जाओ तो भगवान्शी कृष्ण कह रहे हैं कि देखो भाई, तुम्हारा सभाव नहीं है सन्यास का तुम्हारी प्रकर्ति नहीं है सन्यास की सन्यास लेने के लिए वास्तव में व्यक्ति को एक चेतना के एक शुद्ध इस्तर पर उसको होना चाहिए, जहां पर उसकी कोई रजोगुण में, तमोगुण में कोई उसका मतलब उस प्रकार की प्रकरती उसकी ना हो, लेकिन तुम्हारा जो सुभाव है वो है शत्रिय सन्यास नहीं ले सकता है और भगवान बता रहे हैं कि कोई भी एक शन के लिए बिना कुछ किये नहीं रह सकता है, मतलब तुम यदि सन्यास ले भी लोगे, तो तुम्हारा जो सुभाव है शत्रिय सुभाव, वो जो सन्यास के अनुकूल नहीं है, तुम जंगल में जाकर, तुम्हें वहाँ कोई इस प्रकार का यदि तुम्हें युद्ध करने के लिए यदि तुमको प्रिरित करेगा, तो तुम युद्ध कर बैठोगे वहाँ पर, तो तुम इस प्रकार से असमय बिना अपनी प्रकरती को जाने, बिना अपने सुभाव को जाने, इस प्रकार से सन नियास मत लो और ये मैं तुमको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक शण के लिए भी कोई कुछ किये बिना नहीं रह सकता है तो तुम तुम अपने आपको रोक नहीं पाहोगे इसी बात को समझाने के लिए प्रभुपाज जी ने तीसरे अध्याय के पांचवे श्लोक के तात जो आत्मा द्वारा चालित होता है क्योंकि आत्मा सदैव गतिशील रहता है और वह एक शण के लिए भी नहीं रुख सकता तो जो लोग यह सोचते हैं जो आलस्यवश वास्तव में कर्म नहीं करते हैं अपना कर्तव्य नहीं निभाते हैं वास्तव में वो कर्म बंधन में ही पढ़ते हैं क्योंकि आत्मा का सभाव सक्रिये हैं और इस सक्रिये सभाव को हमें किस प्रकार से इसका उप्योग करना है इसका हमें उप्योग इस प्रकार से करना है कि हमारे जो कर्तव कर्म हैं हम उनको करें और इस सक्रियता को जो आत्मा की जो सक्रियता है सक्रियता है उसको वास्तब में उसका उपयोग करें उसको सही दिशा में उसको लगाएं यदि हम इसको सही दिशा में नहीं लगाते हैं यदि हम आलस से वश कुछ कर्म नहीं करते हैं तो भी हम कर्म बंधन में पड़ते हैं और यदि हम अज्ञानता वश या कष्ट समझ कर या कुछ और समझ कर उस प्रकार के कर्म अधिक करते हैं, जो वास्तब में हमें आनन्दायक लगते हैं, और बजाए उसके के वह हम अपने कर्तव्य को कश्ट समझ कर छोड़ देते हैं, तो इन दोनों परिस्तितियों में, आलस्य के कारण अपना कर्म छोड़ना और आनन्द म कर्म को ही स्विकार करना कश्ट प्रत करतव्यों को छोड़ देना इन दोनों परिस्थितियों में ही हमको कर्म बंधन में पढ़ना पड़ता है और जब कर्म बंधन में हम पढ़ते हैं तो हमें उनका एक प्रकार से कर्मों का हिसाब चुकाने के लिए अगला जनम हमको लेना पड़ता है तो दूसरा पॉइंट देखिए माया के संसर्ग में आकर आत्मा भौतिक गुण प्राप्ट कर लेता है और आत्मा को ऐसे आकर्षणों से शुद्ध करने के लिए यह आवशक है कि शास्त्रों द्वारा आदिश्ट कर्मों में इसे संलगन रखा जाए संलगन नाते हमारे कर्टव्य हैं देश का नागरिक होने के नाते हमारे कर्टव्य होते हैं इसी के साथ साथ आप यह समझे परिवार का एक सदस्य होने के नाते हमारे कर्टव्य होते हैं किसी संस्थान में हम करमचारी हैं किसी कंपनी के हम मालिक हैं तो उस कंपनी का मालिक होने के नाते हमारे कर्तव्य होते हैं तो इस प्रकार से जो हमारे कर्तव्य हैं जिनका वर्णन शास्त्रों में दिया गया है उन कर्तव्यों को हमें निभाना चाहिए और इससे हम जो हमारा जो सक्रिय सुभाव है आत्मा होने के नाते जो हमारा सक्रिय सभाओ है, हम उसका वास्तव में सही रूप से उसको हम एक दिशा देते हैं उसको हम सही रूप से हम निर्भा उसका हम करते हैं तो यह देखे, इस सब बातें वही हैं जो भगवान पहले भी बता चुके हैं लेकिन अठारवे अध्याय में में एक बार संक्षेप में पुने दोहरा रहे हैं फिर देखे बार्मे बार्मे शलोक में भगवान क्या बताते हैं कि जो त्याग नहीं करता है जो वास्तव में कर्मों के फल से आसक्त हो जाता है या कर्मों को कश्ट पूर्ण समझ कर उसको यदि छोड़ देता है या केवल वही कर्म करता है जिनमें आनंद मिलने वाला हो तो ऐसे व्यक्ति को कर्मों का फल भोगना पड़ता है वो उसी बात को अब यहां बार्मिश्लोक में कह रहे हैं अनिष्टम मिश्टम मिश्रम चा त्रिविधम कर्मनह फलम भवत्यत्यागी नाम प्रेत्ययना तु सम्यासी नाम क्वचित देखिए अनिष्ट इष्ट और मिश्र अनिष्ट का मतलब यह है कि जो अनिच्छित और इष्टम का मतलब यह है इक्छित तथा मिश्रित मतलब क्या और फिर त्रिविधम कर्मनह फलम तीन प्रकार के कर्मफल ऐसे व्यक्ति को मिलते हैं जो त्याग नहीं क करता है जो वास्तम में कर्म के फलों से आसक्त रहता है ऐसे व्यक्ति को तीन प्रकार के कर्मों का सामना करना पड़ता है तीन प्रकार की कर्म फल उसको मिलते हैं पहला अनिक्षित दूसरा एक्षित और तीसरा मिश्रित मिश्रित मतलब दोनों प्रकार का अनिक्षित या इक्षित मान लिजे कोई पुण्य करम करता है तो उसको पुण्य करम करने के लिए उसको पुण्य प्राप्त होगा और पुण्य प्राप्त करने के लिए उसको जन्म लिना पड़ेगा अनिक्षित करेगा, मतलब करतवे से भागेगा, आलस से दिखायेगा, उसको वास्तव में तीन प्रकार का कर्म मिलेगा, मतलब उसको अनिक्षित कर्म फल मिलेगा, उसको कोई ना कोई प्रतिक्रिया रूप में, उसको अगले जनम में उसको कोई गलत प्रतिक्रिया मिलेगी, या मिश्रित, मतलब इन दोनों का mixture हो, कोई उसने कर्तव्य की भावना से किया, कोई उसने फल की इक्षा से किया, तो ऐसे माली जो कोई ऐसा कर्म किया, तो उसको मिश्रित कर्म का फल मिलेगा, तो मृत्यू के बाद अत्यागी को मिलते हैं, मतलब भवत्य अत्यागी नाम प्रेत्यना, प्रेत्य का मतलब है मृत्यू, तो ऐसे फल कैसे कब मिलते हैं, मृत्यू के बाद, उस अत्यागी व्यक्ति को, अत्यागी का मतलब क्या हो गया है यहां पर, जिसने वास्तव में कर्म के फल को त्यागा नहीं ऐसे व्यक्ति को अत्यागी कहा गया है किन्तु जो त्यागी है उसे ऐसे फलों को नहीं भोगना पड़ता तू न सन्यासी नाम क्वचित मनलब सन्यासी शब्द का यहां प्रयोक किया भगवान ने और बता रहे हैं वो त्याग करने वाले को यानि कि भगवान की दृष्टि कोंड में त्याग और सन्यास इन दोनों का एक ही अर्थ है और वो अर्थ क्या है कर्तवे से प्रेरित होकर कर्म करना और फल की आसकती के बिना कर्म करना तो किन्तु जो त्यागी है उसे ऐसे फलों को नहीं भोगना पड़ता है तो यहां भगवान कर्म करेंगे किसी फल की इच्छा से कर्म करेंगे तो भी हमें कर्म का फल भोगना पड़ेगा उसके लिए हमें जनम लेना पड़ेगा यदि हम आलस्य के कारण अपने फल का त्याग करेंगे तो भी हमें प्रतिक्रिया मिलेगी हमें फल भोगना पड़ेगा यदि हम केवल ऐसे कर्म करेंगे जो केवल हमारे लिए आनन दायक हैं और ऐसे कर्म ऐसे कर्तवे छोड़ देंगे जो हमारे लिए कष्ट दायक हैं तो भी हमें फलों को भोगना पड़ेगा तो ये देखे जो पहला विभाग था अध्याए 18 का जिसमें भगवान शी कृष्ण कर्म योग के बारे में बताते हैं और ये बताते हैं कि कर्म योग करने से कर्म का बंधन नहीं लगता है तो उसकी उन्होंने बड़ी इसपश्ट यहाँ पर व्याक्या अरजुन के प्रशन का उत्तर देने के माद्यम से यहाँ पर करी है तो आशा है आपको यहां तक बड़े अच्छे स समझ में होगा कर्म योग का वास्ता में क्या अर्थ है वो आपको समझ में होगा अब देखिए है अब प्रश्णी ये उड़ता है कि जब हम कर्म करेंगे तो ये बड़ा ही असंभव है कि हम किसी ना किसी प्रतिक्रिया में पड़े हैं हमारे साथ कोई ना कोई ऐसा कर्म हो जिसमें कोई ना कोई कर्म का हमको फल मिलने वाला है ऐसा ऐसा अक्सर होगा तो ऐसे व्यक्ति को जो अत्यागी जो त्यागी है जो कर्म के फल से आसक्त नहीं होता है उसको कर्म का बंधन क्यों नहीं लगता है इसकी विवेच चीशना भगवान शी कृष्णी यहां पर इस विभाग में कर रहे हैं जो 13 से 17 शिलोप तक जाता है। इस को समझाने के लिए वास्तर में भगवान कर्म के पांच कारक, कर्म के पांच फैक्टर्स जो भी हम कर्म करते हैं, वो कर्म वास्तम में पूर्ण कैसे होता है? आरंब से लेकर अंत तक जब वो कर्म सफल हो जाता है, उस कर्म को सफल होने में वास्तम में पांच बातें मुख्य रूप से विद्यमान रहती हैं. उन पांच बातों के बारे में यहां भगवानशी कृष्णा अर्जुन को होते हैं, जैसे हमने भी पिछले विभाग में देखा, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति इस समझ को त्याग देता है, कि वह करता है, और यह विश्वास होता है कि परमेश्वर ही मुख्य करता है, अगले पांच लोग जो हैं, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, स अगले पांच लोग इसी सिध्धान को समझाते हैं, तो यहां देखे, पिछले विभाग में हमने क्या देखा, पिछले विभाग में हमने यह देखा, कि जो व्यक्ति करतव्य समझ कर कर्म करता है, और कर्म के फल की आसकती को त्याग देता है, वो कर्म बंधन में नहीं भी एक करता है और उसको यह विश्वास होता है कि वास्तव में मुख्य करता कौन है परमेश्वर हैं तो ऐसा नहीं है के वह करता नहीं है टार य हलता है कि documentary i तो हम ने देखा कि विशेड me कि कर्म योगी किस बुद्धि से किस मनो योग से किस भाव से कर्म करता गया है तो वह भाव क्या है वह यह है कि पर्मेश्वर ही मुख्य करT dispers Hindi करता है और अन्युक्र Izone नहीं हूँ मैं करता अवश्य हूँ लेकिन परमेश्वर वास्तम में मुख्य करता है तो इसी बात को भगवान अब यहां पर बड़ा एक विशलेशन के माद्यम से यहां पर समझाते हैं और तेरवाश लोक वो बोलते हैं वो बोलते हैं कि किसी कर्म की सफलता पांच कारणों पर निर्भर होती है कोई भी हम कर्म करते हैं X Y Z कोई भी कर्म हो यह पांच कारण अगर सफल हो गए पांच कारण यदि सेटिस्फाइड हो गए तो यह कर्म जो है सफल हो जाएगा अब वो पांच कारण कौन से हैं वो देखिए पंचेतानी महाबाहो कारणानी निबोध में सांखे कृतान ते प्रोकतानी सिध्ध ये सर्व कर्म नाम भगवान शी कृष्ण गह रहे हैं हे महाबाहो यह पांच कारण मुझसे जानो पंचेतानी महाबाहो कारणानी निबोध में ये पांच कारण पंचेतानी कारणानी निबोध मतलब मुझसे जानो में मतलब मेरे से और ये कौन से कारण है कहां लिखे हैं सांख्य करतानते प्रोक्तानी ये जो बाते मैं तुमको बता रहा हूँ ये कहां लिखी है ये वेदान्त दर्शन में ये बताई गई है सांख्य करतानते प्रोक्तानी वेदान्त दर्शन में ये निश्कर्ष बताया गया है और क्या है किस बारे में है सिद्ध ये सर्व कर्मणाम समस्त कर्मों की सफलता के लिए तो कोई भी कर्म हो उसमें सफलता क्या होती है कैसे मिलती है उसके पांच कारण होते हैं इस बात का वर्णन कहां किया गया है इस बात का वर्णन किया गया वेदान्त दर्शन में और ये अब तुम म कुछ बातें लिखी हैं, वो समझना आवश्यक है, तो इहां जो शब्द आया है, सांख्य कृतान्य प्रोक्ताणी, सांख्य. कि यह सांखे शब्ध का अर्थ यहां प्रोपाजी बता रहे हैं, कहasket रहे हैं, शांख्य का अर्थ है ग्यान का आधार इस्वंब, और वेदान्त अग्रणी आचारियों द्वारा स्वीकरत ग्यान का चरम आधार इस्तंब है सांख्य का अर्ध क्या है ग्यान का आधार इस्तंब आधार इस्तंब मतलब ग्यान कहां से हमें लेना चाहिए वो लिखा है सांख्य और सांख्य मतलब क्या वेदान्त और ये विदान्त के बारे में आचारेओं का क्या मत है, कि यह ज्यान का चरम आधारस्थंभ है, चरम मतलब ultimate, इसके बाद और कुछ नहीं है, अगर हम विदान्त को समझ लेते हैं, तो वास्तब में, जीवन के बारे में, हमारे बारे में, आत्मा के बारे में, आध्यात्मिक ज्ञान के बारे में, जो कुछ भी जानकारी हमें चाहिए, उसका वास्तब में आधारस्तंब क्या है? चरम आधारस्तंब क्या है? वेदान्त. वेदान्त मतलब क्या? वेद और अंत. वेद मतलब जितने भी ये चार वेद हैं, इन चारों वेदों में जो सबसे मुख्य एक जो है वेदान्त में किया गया है इसे ही हम सांखे भी बोलते हैं यहां तक कि शंकर भी शंकर का मतलब यहां भगवान शंकर से नहीं है शंकर का मतलब यहां श्रीपाद शंकरचारे से हैं यहां तक कि शंकरचारे भी वेदान्त सूत्र को इसी रूप में स्विकार करते हैं तो यहां शंक्राचारे जी का वर्णन क्यों किया गया है? क्योंकि हमारा जो दर्शन है, इस कौन संस्था में जो आप प्रभुपाद जी की टीकाओं के माद्धम से जो दर्शन पड़ रहे हैं, वो वैशनव दर्शन है, और वैशनव दर्शन और शंक्राचारे जी का जो द टीका है उन्होंने अपनी भगवत गीता की टीका में इसी श्लोक के तात्परे में लिखा है जो सम्यक रूप से परमात्मा के विश्य में बताता है वह संख्य है संख्य मतलब संख्य अर्थात वेदान्त दर्शन संख्य से आगया सम्यक और ख्य के मतलब बताना जैसे आख्याती आख्याती का मतलब होता है बोलना या बताना तो सम्यक रूप से परमात्मा के विश्य में बताने वाला वह संख्य है संख्य यानि कि सम्यक अख्य मतलब बताना तो सम्यक रूप मतलब पूर्ण रूप से उसम हमें उसकी प्रतिक्रिया नहीं मिलती है, हमें उसका कोई कर्म फल नहीं भोगना पड़ता है, ये कहां बताया गया है, ये बताया गया है सांख्ये में, ये बताया गया है विदान्त में, तो ये देखे, ये बात हम तेरवेश लोक से ये बात समझ गए हैं, कि तेरवेश लोक के किसी करम की सफलता के 5 कारण होते हैं, और वो क्या है, अधिश्थानम, तथा करता, कर्णम, चाप्रध Remous, Pratаксим, विवीधास्च, प्रतक चेश्टा, दैवम, चैवात्र, पंचमं, आधिश्थानम, अधिश्थानम कार्थ क्या है, कर्म का इस्थान, अर्थात शरीर दूसरा कारण क्या है कर्ता, तीसरा कारण क्या है कर्णम, कर्णम का अर्थ क्या होता है विभिन इंद्रिया, इंद्रिया मतलब पांच कर्म इंद्रिया, पांच ग्यान इंद्रिया तथा मन, फिर विविधास्च प्रतक चेश्टा, विविधास्च प्रतक चेश्टा मतलब चौथा कारण क्या है? अनेक अनेक प्रकार की चेश्टा हैं, और फिर दैवम, दैवम का मतलब परमात्मा, चैवात्र पंचमम, ये पांच कर्म के कारण हैं. अब श्लोक सुनकर आपको लगेगा कितनी कठिन सी बात है, ये अधिश्ठान क्या होता है, करता क्या होता है, करणम क्या होता है, फिर प्रतक चेश्टा क्या होता है, अलग-लग चेश्टा क्या होती है, और दैव मतलब परमात्मा, ये मतलब क्या बता रहे हैं, ये थोड़ा सा तकनिकी हो गया है बड़ा टेक्निकल सा हो गया थोड़ा सरल करकर हमें समझाना चाहिए तो सरल करने के लिए समझाने के लिए देखें ये टेबल देखिए ये स्लाइड देखिए सांख्य के अनुसार कर्म के पांच कारक या पांच कारण तो अधिश्ठानम, कर्ता, कर्णम, चेश्टा और दैवम तो यह देखिए अधिश्ठानम का अर्थ क्या हुआ कर्म का अस्थान, अथवा जीव का शरीर इसको मैं सरल करकर अगली स्लाइट में एक बार फिर समझाऊंगा कर्म का अस्थान, अथवा जीव का शरीर मतलब क्या हम लोग जीव आत्मा हैं और इस शरीर के अंदर हम मारी आत्मा वो विद्यमान है और चारों तरफ हमारे हम देखते हैं कि प्रकरती है पेड हैं, पौदे हैं, घर है इत्यादी इत्यादी इस प्रकार से तो कर्म का स्थान और जीव का शरीर तो कोई भी कारे करने के लिए हमें शरीर की आवशक्ता होती है बिना शरीर की तो हम नहीं कर सकते फिर करता, करता का मतलब कर्म करने वाला कर्म करना अर्थार्थ क्या हुआ? आत्मा कर्णम कर्णम का अर्थ हुआ? हम जो भी कर्म करते हैं, शरीर में उसमें इंद्रियों के सहयोग से ही हम वो कर्म कर पाते हैं यदि मान लिजे हमारी इंद्रिया ना हो कोई व्यक्ति आखों से देखना सके कानों से सुन ना सके, नाक से सूंग ना सके, तवचा से अनुभव ना कर सके, तो हम कर्म क्या कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे. तो करना मतलब क्या है? कर्म के उपकरण है. उपकरण मतलब instruments. जैसे हमें किसी से बात करनी हो, तो हम ये mobile phone लगाकर हम बात करते हैं, एक instrument है. इसी तरह से इंद्रियां भी क्या है? इंद्रियां भी एक instrument है. तो कर्म के उपकरण अर्थात विभिन इंद्रियां है. और चेश्टा क्या है? चेश्टा है, जो हम, जो जीव जो है, किसी भी कर्म को करने के लिए चेश्टा करता है, उसको बोलते हैं चेश्टा और ये प्रयास कैसे किया जाता है इंद्रियों के माध्यम से किया जाता है और फिर दैवम दैवम का अर्थ हो गया परमात्मा तो कोई भी कर्म जब हम करते हैं तो उसकी सफलता में ये पांच जो कारण है वो इन्वाल रहते हैं इसको हम एक उधा बल्ले बाज को मान लीजे छक्का लगाना है आप मैं आशा करता हूँ कि आप क्रिकेट के बारे में सभी लोग जानते हैं तो क्रिकेट में किसी एक बल्ले बाज को अब छक्का लगाना है अब छक्का लगाने के लिए ये पांच कारण जो है वो वास्तब में हो छक्का लगाने के लिए उसको वहां पर पिछ पर उपस्तित रहना पड़ेगा मतलब उसका शरीर वहां पर होना चाहिए ऐसा नहीं हो सकता है कि वो बल्ले बाद जो है अपने घर पे बैठा है और क्रिकेट मैच में जाकर वो छक्का लगा ले ऐसा संभव नहीं है तो उसक पिछ पर जिस मेंदान पर वो अपना काम और घर खेल रहा है वह पिछ बी उसके अनुकूल होनी चाहिए अनुकूल से मतलब यह है कि कई बार पिछ में दरारें आ जाती है तो लिए अधिष्ठान का मतलब क्या है हमारा शरीर और हमारे शरीर के आसपास जो स्थान है जो प्रकरती है वो हमारे अनुकूल होने चाहिए हमारे साथ होनी चाहिए दूसरा करता करता मतलब क्या आत्मा होनी चाहिए उस शरीर के अंदर आत्मा होनी चाहिए मतलब बल्ले बाद जीवित होना चाहिए तो बल्ले बाद जीवित हो, यानि के करता, करणम का मतलब यह है कि बल्ले बाद जो है वो उसके हाथ पैर सुस्थ होने चाहिए, ऐसा दहीं होना चाहिए कि उसकी कमर में दर्द है, या उसकी आँख में कुछ तिनका पड़ गया है, या उसको चक्कर आ रहे हैं, करणम मतलब उसकी इंद्रियाएं, इंद्रियाएं मतलब उसका देखना, सुनना, सोचना, विचार शक्ती, यह सब जो हैं, वो स्वस्थ होने चाहिए, तो करणम मतलब उसकी इंद्रियाएं जो हैं, वो उसके साथ होनी चाहिए और स्वस्थ अवस्ता में होनी चाहिए, चेष्टा, च हर कोई व्यक्ति तो जा के ठका नहीं लगा सकता मान लिजे उसका शरीर भी हो वो जीवित भी हो उसकी इंद्रियां भी ठीक से काम कर रही हो लेकिन चेश्टा ना करकी हो चेश्टा मतलब अभ्यास बल्लेबाज ने बहुत अच्छे से अभ्यास किया हो रोज सुबह उठकर उसने अपना व्यायाम किया हो अपने कोच से अच्छे से शिक्षा ली हो उसका पूरी तरह से अभ्यास किया हो बार-बार मैच का उसको अनुभव हो तो यह चेश्टा बल्लेबाज ने अच्छा अभ्यास किया हो और पांचवा दैवम दैवम अर्थात परमात्मा दैवम म बात को मान्यता नहीं देंगे तो ये छक्का नहीं लग सकता तो छक्का लगने के लिए ये चार कारण जो हैं ये तो साम्मान्य रूप से हर व्यक्ति समझता है लेकिन जो पांचवा ये कारण है परमात्मा की अनुमती परमात्मा की अनुमती जब तक परमात्मा की अनुमती ना हो या भाग्या अनुकूल ना हो तो यह कारे नहीं हो सकता तो यहां भगवान क्या बता रहे हैं पहले विभाग में नोंने बताया कर्म योग अब दूसरे विभाग में बता रहे हैं कि कर्म योगी की मानसिक्ता क्या होती है कर्म योगी की मानसिक्ता क्या होती है और मानस करता है लेकिन अंतदो गत्वा वो ये जानता है कि वास्तव में ये जो कर्म संभव हो पा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ भगवान चूंकि इसकी अनुमती मुझे दे रहे हैं भगवान ने इसमें मुझे साथ दिया है भगवान ने इसमें मेरा समर्थन किया है तभी वास्तव हमें ये कर्म हो पा रहा है यह जो कक्षा हम इस समय भगवत गीता पर आप तक पहुंचा पा रहे हैं हम 103 कक्षाएं आज तक आपके लिए कर पा रहे हैं वास्तव में भगवान की यदि अनूमती नहीं होती तो कोई कोई ना कोई अड़्चा ना जाती कोई ना कोई कष्ठ हो जाता कोई ना कोई कारण बन जाता कि कख्षाएं बीच में हो सकता है समाप्थ हो सकती आज भी हम यह कख्षा कर पा रहे हैं तो क्यों वो इस प्रकार के रहती है कि वास्तब में परमात्मा ही मुख्य रूप से करता है, मैं भी करता हूँ, लेकिन मुख्य करता कौन है, मुख्य करता है परमात्मा. अब देखें, उसी बात को यहाँ पर पंदमें शलोक में भगवान कह रहे हैं, उचित या अनुचित, कोई भी करम हो, इन पांच कारणों के कारण ही वो संभव हो पाता है. इन पांच कारण ही संभव हो पता है। न्यायम वा विपरीतम वा न्यायम मतलब विपरीत हो मतलब उचित हो न्याय संगत हो या अनुचित हो विपरीत हो इन पांच कारणों के फल सरूप ही संभव हो पाता है पंचते तस्य हेतवा अब आप ये कहेंगे यहां पर आप प्रश्निय उठाएंगे या किसी के मन में प आया कि हर कर्म में परमात्मा की अनुमती होना आवश्चक है और अभी आप यहां कह रहे हैं कि कोई भी कर्म उचित है या अनुचित है तो उचित कर्म में परमात्मा की अनुमती मिल जाए वो तो संबाद समझ में आती है लेकिन अनुचित कर्म में भी परमात्मा की अनुमत कर देता है जाके तो कर्म तो संभव हो गया कर्म संभव हो गया अब आप गीता के अनुसार कहेंगे तो भई परमात्मा की भी उसमें अनुमती थी तो यह तो बड़ी गलत बात है भई परमात्मा ने ऐसे कैसे उसको अनुमती दे दी उसको इस प्रकार का बुरा कर्म करने की तो देखे उस बात को हम ऐसे समझ सकते हैं कि परमात्मा जब अनुमती देते हैं तो हर बार वो प्रसन्न होकर अनुमती नहीं देते हैं. जीव जो है वो कहता है कि मुझे ये कारे करना है परमात्मा अंतर से अंदर से अंतरात्मा से वो एक बार जीव को टोकते हैं ये कारे करना ठीक नहीं है लेकिन जीव जो है वो अपनी इक्छा को ऊपर रखते हुए अपनी बात को ऊपर रखते हुए वो कर्म करता है तो परमा यह ने लिजे पार मातापिता हैं और उनका कोई बालक जोださい वह चाहता है कि वो और बाललो की क्या है कि वह चक्क्थ से खेले लें पालकत जाल एक स्टैंडिंग फैन है वह पंखा चल रहा है बालक talking विख्छा है कि वह पंले में उंगली डाल कर देखे बालक के मनंद में बालक अभी नादान है उसको मालूम नहीं है वह चाहता है क्टी में उंगली डाल कर देखे, उंगली डाल कर कैसे लगता है, माता-पिता मना कर रहे हैं, नहीं, उंगली मत डालो, मत डालो, हाथ कर जाएगा, लेकिन बालक जो है, माता-पिता की बात नहीं मानता है, बालक कहता है, नहीं, मैं तो चक्कु से खिलूगा, या यह कहता है, नहीं उसकार्य को कड़ता है और उसका पिर उसका प्रिशर्णाम भुगतता है तो भगवान जीव के गलत कारियों की या अनुचित कारियों की भी जब अनूमत हट पूर्वक कह रहा है कि नहीं मैं तो यह करूंगा तो भगवान कहते हैं ठीक है करो अब करो अब वो हट पूर्वक गलत कारे करता है तो भगवान ने विधान बना रखा है कि बें गलत कारे करो तो गलत परिणाम भुखतना पड़ेगा गलत करम भुखतना पड़ेगा के हट धर्मिता के उधारण से अच्छी तरह समझ सकते हैं। आगे देखे, प्रभुपाद जी भी इस शलोक के तात्परे में लिखते हैं, इस शलोक में न्याईय, उचित, तथा विपरीत, अनुचित, शब्द, अत्यंत, महत्वपूर्ण हैं, सही कार्ये शास्त्रों में न पांच कारणों की आवश्यक्ता पड़ती है, तो चाहे उचित कर्म हो या अनुचित कर्म हो, ये पांचों कारण जब तक संतुष्ट नहीं होंगे, कोई भी कर्म जो है, वो पूर्ण नहीं हो सकता है, और ये जो ज्यान है, ये जो नौलिज है, ये एक कर्म योगी भली भ मानी नहीं है, कि सिर्फ जो व्यक्ति ये मानता है, कि मैं ही करता हूँ, इंजिनिरिंग का एक्जाम पास कर लिया, अरे, मैंने बहुत मेनत करी थी, मैंने वास्तव में दिन रात एक करा था, मैंने वास्तव में बहुत अच्छे से पढ़ाई करी थी, मैंने वास्तव में सम परमात्मा की वास्तव में अनुमति नहीं होती, तो वो इंजिनिरिंग का एक्जाम वो जीव क्लियर नहीं कर सकता था. ये बात जीव, जो है, उसको ध्यान रखनी चाहिए, या जो कर्म योगी है, वो ये बात ध्यान रखता है. तो देखें, यहां क्याश लोग कह रहे हैं? मतलब एक मात्र, केवल मैं ही करता हूँ. हम तो करता हैं, लेकिन इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि भगवान भी वास्तव में परम करता हैं. परम नियनता तो वही हैं, उनकी अनुमते के बिना कुछ नहीं हो सकता. पश्यत्यक्रत अबुद्धित्वान, अबुद्धित्वान, मतलब वह व्यक्ति जो है, वो क्या होता है? वह बुद्धिमान नहीं होता है. जो इस प्रकार देखता है, पश्यत्यक्रत. इस प्रकार देखता है किस प्रकार मतलब? जो स्यम को ही एक मात्र करता मानता है. सपश्यती दुर्मती, ऐसा देखने वाला व्यक्ति वास्तव में मुर्ख होता है सपश्यती दुर्मती, ऐसी दृष्टी कौन रखने वाला, ऐसा भाव रखने वाला व्यक्ति कौन है, दुर्मती है कैसा भाव, कि मैं ही एक मात्र करता हूँ देखे सोल्मिय अध्या के तातपरे में क्या कह रहे है प्रभुपाजी मूर्ख व्यक्ति यहें नहीं समझता कि परमात्मा उसके अंतर में अंतर मतलब हृदय में मित्र रूप में बैठा है और उसके कर्मों का संचालन कर रहा है यद्यपी स्थान, स्थान मतलब अधिष्ठान, करता, चेष्ठा तथा इंद्रियां अर्थात कर्णम अधिष्ठान, करता, चेष्ठा और कर्णम भौतिक कारण है लेकिन अंतिम मुख्य कारण तो स्वेम भगवान है अन्तिम मुख्य कारण तो स्वेम भगवान है अतयव मनुष्य को चाहिए कि केवल चार भौतिक कारणों को ही न देखे अपितु परम सक्षम कारण को भी देखे जो परमेश्वर को नहीं देखता वह अपने आपको ही करता मानता है तो भक्ति क्या है? भक्ति क्या है? कर्म योग क्या है? भक्ति योग क्या है? ये जो योग है इस बात को बार-बार इस्मरण कराने के लिए कि भीया जो जीवन में तुम अपने आपको इतना बड़ा तीस मारखां समझ बैठे हो वो तीस मारखां समझने की भूल मत करो वास्तव में अगर भगवान की इक्षा नहीं होगी तो तुम एक कदम भी, एक श्वास भी अपनी मिरजी से नहीं ले सकते हो ये जो बात है, ये योगी को कर्म योगी हो, भक्ति योगी हो उसको वास्तव में अच्छे से समझना चाहिए और वो समझता है अगे देखिए करता ना होने की मानसिक्ता वाला कर्म बंधन से मुक्त है जो ये नहीं मानता कि मैं ही केवल एक करता हूँ ऐसी मानसिक्ता वाला व्यक्ति क्या है कर्म बंधन से मुक्त है उसको कर्म का प्रभाव नहीं लगता है वो कर्म के बंदन से मुक्त है, क्या है? लिप्यते, लिप्यते मतलब बंधी नहीं है, बंधी किस बारे में? कि मैं ही वास्तम्म्हें करता हूँ, हत्वापी साइमान लोकान, वह व्यक्ति इस संसार में मनुष्यों को मारता हुआ भी नहीं मारता है, देखें, यहाँ विशेश रूप से, इस बात का महत्व है यहाँ पर, अर्जुन के लिए बोला गया है विशेशूप से ऐसा व्यक्ति इस संसार में मनुश्यों को मारता हुआ भी नहीं मारता है नहीं वह अपने कर्मों से बंधता है तो भगवान शी कृष्णिया क्या कह रहे हैं कि हे अर्जुन यदि तु करत्यव्य की भावना से प्रेरित होक कर अपना कर्म करेगा फल की आसकती का त्याग कर कर तु यह कर्म करेगा और यह समझकर कर्म करेगा कि वास्तब में पर्मात्मा ही मुख्य करता है परमात्मा ही वास्तव में, मुख्य रूप से मेरे जीवन में मेरी सफलता का या असफलता जो भी मुझे मिल रही है, परमात्मा के ही एक प्रकार से प्रभाव के कारण हो रही है, ऐसा व्यक्ति संसार में मनुश्यों को मारता हुआ भी नहीं मारता है, देखें मारता है लेकि किसी की हत्या तो कर देता है, लेकिन उसको उसका प्रभाव, उसका कर्म का फल नहीं मिलता है, अर्थात नहीं मारता है, ऐसा ही है कि जैसे उसने मारा नहीं है, क्यों? उसने कर्तव्य की भावना से प्रिर्थ होकर वो कर्म किया, फल की आसक्ति के बिना उसने वो कर्म किया, इ शक्ति कृष्ण भावना अमरत में या परमात्मा या भगवान के आदेशा अनुसार कर्म करता है। वह वद करता हुआ भी वद नहीं करता। नहीं वह कभी ऐसे वद के फल को भोगता है। उधारन देखें यहां दे रहें प्रहुपाजी। जब कोई सेनिक अपने श्रेष् क्यासे वद कर दे तो निश्चित रूप से न्यायाले द्वारा उसका निर्ने होता है। तो यहां देखें अर्जुन के लिए क्या स्तिती हो गई है। अर्जुन जब माहा भारत के युद्ध में गया तो पूरी मंत्रना हुई। सभी लोगों ने इस बात पर बड़ा गह ले लो पांडवों को पांच गाउं दे दो यह युद्ध टल जायेगा इतना हत्याकांड जो होने वाला है वो टल जायेगा। लेकिन कौरव जो थे वो इतने उद्धंड थे इतने अधर्मी थे कि दुर्योधन ने कहा कि सुई की एक नोक के बराबर भी जमीन नहीं भी मतलब चोरी और उपर से सीना जोरी, मतलब उन्होंने पूरा राज और भी लिया जिसका पांडवबू का 50 प्रतिशत पर एक प्रकार से सही सही रूप में अधिकार था, उनकी पतनी को उन्होंने जलील किया, उनको हत्या करनी को प्रयास किया। ना जाने कितने दुश्कर्म उन्होंने पांडवों के साथ किये, उसके बावजूद भी वो उनको एक सुई के नोक के बराबर भी जमीन देने को त्यार नहीं थे, तो यहां पर बिल्कुल इस पर था कि अधर्मी हैं ये लोग, अधर्मी हैं, और पूरी मंत्रणा होने के बाद, पूरा एक सामुहिक निर्णे होने के बाद, सामुहिक एक प्रकार से इस बात पर विचार करने के बाद, कि युद्ध में जाना है, अब युद्ध में जाने के बाद, अरजुन युद्ध में, सिर्फ इसलिए, वहां पर बिगड गया, यह यू कहिए कि मान नहीं रहा है, कि मैं युद्ध करूँ गसकी उसको महाँ पर मोह हो गया, उसकी इंद्रियां अपने परिवार जनों के मुह में एक प्रकार से भै गई, फिसल गई, कर्तव्य वो अपना भूल गया, तो ऐसे व्यक्ति के लिए यहाँ पर भगवान इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं, कि जब कोई सेनिक अपने श्रेष्ट अधिकारी, सिनापती की आज्या से वद करता है, मत उससे भागने का मतलब यह है, कि वो वास्तव अपने करतवे से भाग रहा है, तो यदि अर्जुन युद्ध करता रहता है, तो उसको दंड़त नहीं किया जाएगा, लेकिन अर्जुन यदि अपनी स्वेच्छा दिखा रहा है, कि मैं नहीं, मैं तो युद्ध नहीं करू क्योंकि मेरे प्रियजन सामने हैं तो निश्चय रूप से वो दंडित होने का भागी है उसको कर्म का फल भूगना पड़ेगा और खराब फल भूगना पड़ेगा तो यह बात यहां पर भगवान जो है वो कह रहे हैं और प्रहुपाजियां समझा रहे हैं अब यहां देखे पहली पंक्ति क्या है अर्जुन स्वयम को करता मान बैठा था अर्जुन अपनी मन मानी कर रहा था चैनले मैं तो नहीं करूँगा क्योंकि मेरे बंदू बांद वे लेकिन उसने अपने भीतर तता बाहर परम के निर्देश पर विचार नहीं किया था है भगवान स्वयम कह तो भी उसको कर्म का कोई फल नहीं लगेगा तो इसलिए तो चिंता मत कर, तो तुझे कोई पाप नहीं लगेगा तो युद्ध कर, देखे, इनों गुण सभी क्रियाओं तथा जीवों को नियंत्रित करते हैं, अब हम अगले विशें पर जा रहे हैं, अगले विभाग पर ज सिर्फ अपने को करता नहीं मानता है, वो मुख्य करता के रूप में भगवान को देखता है, इसलिए उसको शास्त्र के अनुसार, उसके जो वरिष्ट जन है, जो उसके जो उपर के जो सीनियर लोग हैं, उनके कहे के अनुसार जब वो कर्म करता है, तो वो सेफ रहता है, तथा जीवों को नियंत्रित करते हैं, उन पर हमारे जो तीन गुण हैं, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण, उन पर वास्तम में उनका प्रभाव रहता है, सभी क्रियाओं को और तथा जीवों को नियंत्रित करते हैं, उस बात को समझाने के लिए भगवान शे यहां पर अठारवाश लोग बोलते हैं देखे क्या कहते हैं कर्म के तीन प्रेरक वा तीन संगटक थोड़ा टेक्निकल है समझाऊंगा मैं आप और सानी से समझ में आ ना कठिन नहीं है यानम येयं परिग्याता त्रिविधा कर्म चोधना कर्णम कर्म करतेती त्रिविधा कर्म संग्रह कर्म चोधना का मतलब यहां पर यह है प्रेर्णा देना कर्म की प्रेर्णा किस प्रकार से होती है कर्म की प्रेर्णा होती है तीन प्रकार से त्रिविधा क कोई भी कर्म हम करते हैं, वो पहले प्रेर्णा होती है उसकी, मान लिजे मुझे अपना घर बनाना है या कोई बिल्डिंग बनानी है, तो पहले उसकी प्रेर्णा आएगी, मतलब मन में विचार आएगा, कि मुझे एक घर बनाना है, ये घर इतना बड़ा होना चाहिए, ये घर में इस उपयोग के लिए इस्तेमाल करने वाला हूँ, इत्यादी इत्यादी, तो कर्म के तीन प्रेरक होते हैं और तीन संगटक होते हैं तीन संगटक मतलब जब उसको मूर्त रूप दिया जाता है कर्म को तो तीन तीन फैक्टर वहां होते हैं और जब कर्म जो है वो प्रेर्णा के स्थर पर होता है तब उसके तीन प्रेरक होते हैं वो कौन-कौन से? तीन प्रेरक हैं ज्यानम, गेयम और परिग्याता. और तीन संगटक कौन से हैं? कर्णम, कर्म और करतेती करता. कर्णम मतलब इंद्रिया, कर्म मतलब जो कारे हम करते हैं, और करतेती मतलब करता, करने वाला. ये तीनों कर्म के संगटक हैं. इसको एक उधार कारण के माद्य हमसे संजेंगे करम के तीन प्रेयरक्ण से है ग्यानम ग्याम और प्रिव्याता मतलब क्या जैसे हमें कोई भी कार flex करना है कोई भी कारे करने के लिए हमें उस कारे का ज continua होना चाहिए वैं कैसे करें इसमें क्या-क्या चीजें मुख्य रूप से हमको उसकी हमको नौलेज चाहिए तो ग्यानम तो पहला ये पहला कारण पहला फैक्टर क्या है ग्यानम ग्यान होना यह मतलब हम उस ग्यान का कोई ना कोई लक्षय होगा ग्यान का लक्षय मतलब हम किसी ना किसी वजह से वह कारे करेंगे और फिर तीसरा उसका वो क्या है परिज्याता मतलब ज्यान प्राप्त करने वाला कोई व्यक्ति होना चाहिए वापर कोई जड़ वस्तु तो करेंगे नहीं है तो कोई जीवित व्यक्ति कोई जानकारी करने वाला कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए जो यह ज्यान अरजित करें फिर जब ये ज्यान हम ले चुके हैं कि भी वो करें कैसे होगा planning हम वो कर चुके हैं रूप रेखा उसकी बना चुके हैं तो रूप रेखा बनाने के बाद उसको हम जब करने लगते हैं उसको जब हम मूर्थ तुरूप देने लगते हैं तब फिर क्या चीजें काम आती हैं कर्म के तीन संगठक तीन संगठक मतलब उसके constituents उसको करने के लिए उसको actual form देने के लिए उसको execute करने के लिए तीन factors हैं वो क्या है वो है कर्णम कर्णम मतलब कर्म के उपकरण यानिके इंद्रिया अब इंद्रिया कौन सी हो गई जैसे पांच तो कर्म इंद्रिया हो गई हाथ चाहिए पैर चाहिए बोलने की शम्ता चाहिए और पांच जो है वो ग्यान इंद्रिया हो गई देखना सुनना बचा, स्वाद, यह पांच आपकी एक तरह से ज्ञान इंद्रिया हो गई, तो आपको यह इंद्रियों के माध्यम से करते हैं, जैसे मैं आपसे कहूँ, कि मुझे खाना खाना है, तो मैं क्या कहूँगा, मैं हातों से खाना खाऊंगा, मैं हातों से खाना खाऊंगा, तो मेरा कर्म कौन सा है मेरा कर्म है खाना खाना और खाना मैं कैसे खाऊंगा आखों से खाऊंगा या चबाकर खाऊंगा या मैं चबाकर उस भोजन को प्राप्ट करूंगा तो करना मतलब इंद्रियों के माध्यम से किया जाता है इंद्रियों की सहायता से किया जाता है और कर्म जो है जैसे खाना खाने का मैंने आपको कर्म बताया, वो कर्म हो गया, और कर्ता मतलब जीवात्मा हो गया, करने वाला, तो ये कर्म के तीन प्रेरक होते हैं, और कर्म के तीन संघटक होते हैं, अब यहां देखिए, उधारण के माध्यम से समझेए, जैसे मेरी कर्म के तीन प्रेरक मान लिजे, मुझे किसी व्यक्ति का इलाज करना है, कोई व्यक्ति है, कोई रोगी है, और मुझे उस व्यक्ति का इलाज करना है, तो यानि कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं, या कोई मतलब मैं चिकित्सक बनना चाहता हूं, तो उसके लिए मुझे उसकी तयारी करने के लि मुझे clear होना चाहिए, भई मैं ये चिकित्सा विज्ञान क्यों पढ़ रहा हूँ, चिकित्सा विज्ञान में इसलिए पढ़ रहा हूँ, क्योंकि मैं भविश्य में एक चिकित्सक बनना चाहता हूँ, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, और परिग्याता, परिग्याता मतल एक लक्षय बना कर पढ़ना पड़ेगा कि मुझे कल को भविष्य में डॉक्टर बनना है तो यह तो कर्म का एक प्रकार से सुक्ष्मिस्तर हो गया, सुक्ष्मिस्तर मतलब अभी कोई डॉक्टर नहीं बनाया हो, अभी किसी रोगी का इलाज नहीं कर रहा है, लेकिन उसकी त तयार कर रहा है अपने आपको प्रिपेर कर रहा है फिर जब उसने Medical Science की डिग्री ले ली वो डॉक्टर बन गया अब उसको अगर किसी रोगी का इलाज करना है तो उस इलाज को करने के लिए उसको अब क्या-क्या चीजें चाहिए उसको चाहिए कर्णम कर्णम मतलब हाथ पै कर्म करना चाहता था वो रोगी का उपचार करना तो उपचार करने के लिए वहाँ पर रोगी उपस्तित होना चाहिए और फिर करता अब यही करता जो पहले परिग्याता था जो चात्र था अब वो क्या हो गया है वो डॉक्टर बन गया है तो कर्म के तीन प्रेरक होते हैं और कर्म के तीन संगटक होते हैं तो ये सब बाते हैं ये सब चर्चा भगवान क्यों कर रहे हैं जेके इसका विशे क्या है इसका विशे है गुण सभी क्रियाओं तथा जीवों को नियंत्रित करते हैं अब यहां भगवान क्या है वो क्या कर रहे है कि जो भी कारे होता है, जो भी कुरियाय होती है, उनको अलग-अलग तरीके से उनका Analysis कर रहे हैं. कि कोई भी कारे होता है, तो उस कारे को करने की दो Stages होते हैं. पहली स्टेज हम मांसिक लेवल पर होती हैं, बुद्धी के स्तर पर होती हैं, और दूसरी स्टेज जब होती है, जब हम वास्तव में उस कारे को करते हैं, तो ये कौन-कौन से उसके लिए कारण होते हैं, उसके लिए कारक कौन-कौन से होते हैं, उनका विशलेशन यहां पर क तो इस प्रकार से इसका विशलेशन कर रहे हैं, उसकी भूमी का बना रहे हैं, और फिर धिरे-धिरे इस बात का विशलेशन करेंगे, कैसे हर घटक हैं, ये तीनों गुणों से प्रभावित होते हैं, देखिए, इसके तातपरे को समझेंगे, कर्म करने से पूर्ण कुछ ना इसके पहले, इसके बाद वहे क्रिया का रूप धारन करता है, पहले सुक्ष्म रूप में वास्तविक बनता है, और फिर क्रिया का रूप धारन करता है, सुक्ष्म रूप का मतलब मन के इस्तर पर, प्लैनिंग चलती है, हम उसके ज्यान लेते हैं, हम उसका प्रेणा लेते हैं पहले मनुष्य सोचता है अनुभव करता है और इक्षा करता है जैसी मनोव ज्यानिक विधियों का सामना करता है जिसे प्रेड़ना कहते हैं और यह प्रेड़ना चाहे शास्त्र से प्राप्त हो या गुरू के उपदेश से प्राप्त हो ये एक सी होती है, प्रेड़ना तो प्रेड़ना होती है, कि मुझे ये कारे करना है, वो चाए शास्त्र से मिले, चाए गुरू से मिले, चाए उपदेश से मिले, वो प्रेरित होता है कि मुझे कोई कर्म करना है, जब प्रेर्णा होती है और जब करता होता है, तो इंद्रियों की साहेता से, जिसमें मन सम्मिलित है और जो समस्त इंद्रियों का केंद्र है, वास्तविक कर्म संपन्न होता है, किसी कर्म के समस्त संगटों को कर्म संग्रह कहा प्रिया रूप में वो सामने प्रकट होता है। प्रेड़ना होने के बाद जब करता हो, करता मतलब करने वाला हो, उसके पास इंद्रियां हो, इंद्रियों की सहायता से, जिसमें मन भी सम्मिलित है, और जो समस्त इंद्रियों का केंद्र है, वास्तविक कर्म संपन्न होता है, कर्णम, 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 कर्णम क्रियानवयन करना मतलब उसको मूर्द रूप दे दिना यह एक तरीचे से यहां बगवान बता रहे हैं। अब यहां देखिए कर्म की प्रेधना तथा कर्म के संगटक गुनों से प्रभावित होते हैं। मतलब जब हम प्रेर्णा लेते हैं कर्म करने की, यानि के ज्यान लेते हैं, और जब कर्म हम वास्तव में करते हैं, ये दोनों बातें जो हैं, तीनों गुणों से प्रभावित होती हैं, सत्व गुण से, रजो गुण से और तमो गुण से ये तीनों प्रभावित होती हैं, अ ऐगली कक्षा में हम यहीं से अपनी चर्चा आरंब करेंगे यह जो बॉक्स हमने दिखा रखा है जिसमें अम अपीっयोगी लगी होगी समझ में आई होगी आपका जाppt चक्रेंब सूरौ को यहीं विराम देते हैं श्रीमत गीता की जय शिला प्रभुपाद की जय यदि आपका कोई प्रश्न हो कोई टिपणी हो तो आप हम चर्चाप कर सकते हैं बहुत बहुत नवाद बताईए कक्षा आपको सुलब लगी ठीक लगी समझ में आई आपने जो पांच कारण बताए करम के ये बहुत अच्छे से खोल के समझाए जैसे सरीद और ये आत्मा करण चेश्टा अग्या परमात्मा ये अच्छे से समझ में आए बहुत इन पांचों के कारण ही करम होता है ये विशलेशन कर रहे हैं भगवान जो है इस समय एक तरह किसे विशलेशन आत्मत कर्म का अध्यन कर रहे हैं जैसे हम कई बार कोई भी कारे करते हैं जैसे हम बोलते हैं कि हमें कोई के लिए चांटय पूराखा कि का जा जै तो करता हो ने वाला होना चाहिए फिर इंस नियुक्त निस आ है उसके बाद पर्मातमा के भी परमीशन नहीं देंगे तो आंद्री नही – नहीं हो सकता। मान लिज़ाए आपकी गैस खतम हो जाएए, या आपके घर में कोई बच्चा हो वो बीमार पढ़ जाए। आपको समय न मिल पाए भोजन बनाने का। तो भाग्य का भी साथ होना चाहिए और ये सारे जो और चेश्टा चेश्टा हो नहीं चेश्टा का मतलब क्या है कि उस व्यक्ति को रोटी बना ना चाहिए इस तरह से भगवान ये सब बता रहे हैं कि कोई भी कर्म करो तो ये पांच कारण जो हैं वो मुख्य रूप से उसम प्रेड़ना और फिर दूसरा मतलब जब वो एक्जीक्यूट किया जाता जब उसको किया जाता है और फिर आगे की चर्चा हम इस पर अगली कक्शा में करेंगे ही केंज़ी और कोई आपना प्रस्ण और कोई आपना हरे 깔बागी नपर चाहिए इवन पर बू हरे क्रिश्टानगा हरेकृस्टनाogi अजिए पिरभिस्टनु अजए जैदी के अज़ए हरे अजिता मता चाहिए हरेक्स्ना इषवरची अशोद्ट धूज शोड़ी अज़ना प्रभुजी जिवन प्रभु आजी किस्टा प्रबुजी चले प्रगी करेंगे आगे बढ़ाएंगे अपनी सचा बहुत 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 दन्यवाद ह्रי किशना प्रफुजी, ह्रे किस्ना प्रभुजी, ह्रे किश्ना, अल्मादि आझ The १्रफुजी, आझें , छूटाखू।